हेलो नमस्कार, welcome to InculcateLearning. आज हम बात करने वाले हैं UNESCO के बारे में, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है इंटरनेशनल लेवल पे। तो United Nations Educational Scientific and Cultural Organization, ये जो तीन हैं ये इसके स्पेसिफिक एरियाज हैं जो इसके नाम में ही दिखते हैं हमें। तो बेसिकली इनका काम क्या है कि ये चाहते हैं कि पीस बिल्ड हो, यानी कि शांति रहे संसार के अंदर, वर्ल्ड के अंदर, लेकिन किस बेसिस पे, किसकी हेल्प से? Education, साइंस और कल्चर। क्योंकि जब आपके कल्चरल एस्पेक्ट जो है, आप एक दूसरे के कल्चरल एस्पेक्ट को समझते होंगे, आपकी education उस लेवल की, उस क्वालिटी की होगी, आप जो है एक दूसरे की, आप साइंसेज के बारे में, रैशनल थिंकिंग के बारे में जब जानते होंगे तो उस बेसिस पे जो है फिर पीस रहेगा, ऐसा इनका मानना है। हेडक्वार्टर जो है वो पेरिस में है और मोर देन 50 फील्ड ऑफिसेज हैं इनके अराउंड द वर्ल्ड। 193 मेंबर्स और 11 एसोसिएट मेंबर्स हैं। तो ये फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है कुछ एक जो हमें पता होनी चाहिए। अब यूनाइटेड नेशन के अंडर है ये ऑर्गेनाइजेशन, स्पेशल ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन जो यूनाइटेड नेशन के मेंबर हैं, मेंबर्स हैं, वो UNESCO के भी मेंबर हों ये ज़रूरी नहीं है। तो ये तीन तीन जो है एक्सेप्शनल केसेस हैं जो हमें पता होने चाहिए फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन के बेसिस के रूप में। तो तीन UNESCO के मेंबर्स हैं जो यूनाइटेड नेशन के मेंबर्स नहीं हैं। एक है कुक आइलैंड, नीवू NIUE, ये भी आइलैंड है, एक पैलेस्टीन। तो ये तीन जो हैं ये UNESCO के मेंबर्स हैं, लेकिन ये यूनाइटेड नेशन के मेंबर नहीं हैं। फिर तीन जो हैं वो यूनाइटेड नेशन के मेंबर्स हैं लेकिन UNESCO के मेंबर्स नहीं हैं, जिनमें आता है यूएसए, इजराइल और लिचेंटस्टीन। दूसरा जो है इसकी गवर्निंग बॉडीज होती हैं। ये जो पर्टिकुलर पार्ट है ये फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, लर्न करनी पड़ेगी आपको, अगर कहीं पे भी आ जाती है आपको थोड़ा बहुत हिंट होना चाहिए। गवर्निंग बॉडीज की भी हम बात करें तो इसके अंदर general conference, secretariat, director general, ऐसे गवर्निंग बॉडीज हैं जिनके बारे में जब स्ट्रक्चर ऑफ UNESCO के बारे में हमसे कभी पूछा जाए तो हमें थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। उसके बाद अगर हम बात करें तो इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। ऑब्जेक्टिव्स हैं कि ये क्वालिटी education फॉर ऑल जो है अटेन करना चाहते हैं, लाइफ लॉन्ग लर्निंग, क्योंकि लर्निंग जो है वो लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है और जब आप किसी education के फील्ड में हैं तो आपकी क्वालिटी जो है वो education में होनी चाहिए। उसके बाद है mobilising science knowledge and policies for sustainable developments. Sustainable development के पर्टिकुलर गोल्स भी होते हैं जिनको हम एसडीजी के नाम से जानते हैं। तो साइंस की जो नॉलेज है वो मोबिलाइज होनी चाहिए, यानी कि सब इंफॉर्मेशन जो है वो एक्सचेंज होनी चाहिए। और यही जो है वो 1992 के जब एलपीजी रिफॉर्म्स हुए थे उनके बाद इंडिया में हुआ था कि इंफॉर्मेशन लिबरलाइजेशन, एलपीजी जब हम बोलते हैं तो वो लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, तो उन रिफॉर्म्स के बाद जो है ये भी एक फैक्टर था कि आप जो नॉलेज है आपकी, जो आपके पास इंफॉर्मेशन है, आप उसको एक्सचेंज करते हैं, जिसकी वजह से क्या होगा कि आप डेवलपमेंट में हेल्प मिलेगी आपको, सब मिलके डेवलप कर सकते हैं।
फिर है addressing emerging social and ethical challenges. तो जो ग्लोबल लेवल पे सोशल चैलेंजेस हो रहे हैं या फिर कोई एथिकल चैलेंजेस हैं तो उनके बारे में भी ये एड्रेस करते हैं उन चीज़ों को जो एमर्ज हो रहे हैं। जैसे कई बार रेसिस्ट पॉलिसीज वगैरह जो हैं, या कहीं पे आंदोलन हो रहे होते हैं या दंगे हो रहे होते हैं, तो जब सोशल और एथिकल चैलेंजेस एमर्ज होते हैं तो ये उनको भी एड्रेस करते हैं। फिर है fostering cultural diversity, intercultural dialogue and a culture of peace. तो इनका जो तीसरा मुद्दा था वो था कल्चर, जिसके बेसिस पे ये पीस क्रिएट करना चाहते थे। तो ये क्या करते हैं, जो भी कल्चर कल्चर की डाइवर्सिटी तो रीजन वाइज भी हो जाती है, मतलब कई बार हम बोलते हैं ना कि 100 किलोमीटर के बाद जो है वो कल्चर और भाषा चेंज हो जाती है। तो जो कल्चरल डाइवर्सिटी है उसको बढ़ावा देना, मतलब आपके अपने कल्चर को मत छोड़िए, लेकिन आपको दूसरों के बारे में भी पता होना चाहिए। और इंटरकल्चरल डायलॉग्स जो हैं कि ये वही आ गया कि आपको दूसरे के कल्चर के बारे में पता होना चाहिए, कल्चर से पीस जो है वो कैसे आ सकता है उसमें ये कोशिश करते हैं। फिर है building inclusive education societies through information and communication. तो कोलैबोरेट करके एक दूसरी ऑर्गेनाइजेशन से, तो ये इंक्लूसिव education सोसाइटीज जो है वो बनाने की कोशिश करते हैं। फिर है फोकस, इनका जो मेन फोकस है ये थे ऑब्जेक्टिव्स। अगर इन ऑब्जेक्टिव्स में से सबसे मेजर ऑब्जेक्टिव पूछा जाए तो वो होगा कि ये ग्लोबल प्रायोरिटी एरियाज पे जो है फोकस करते हैं, क्योंकि और इसमें जो है दो आते हैं, एक है अफ्रीका और दूसरा है जेंडर इक्वालिटी। जैसे अफ्रीका है उसमें अफ्रीकन यूनियन एजेंडा 2063 प्लस अफ्रीकन यूनियन का एजेंडा 2030 जो है वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए जो सस्टेनेबल गोल्स हैं, तो इस टाइप के एजेंडाज में जो है ये कंट्रीब्यूट करते हैं अपनी साइड से। तो अफ्रीका इनकी प्रायोरिटी है। दूसरा इनकी प्रायोरिटी है जेंडर इक्वालिटी, यानी कि हर जेंडर के बेसिस पे जो है वो डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। education में लगा लीजिए या किसी और चीज में आपको जेंडर के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेट नहीं करना है, ये इनका प्रायोरिटी एरिया है। फिर आते हैं इनके एरिया ऑफ स्पेशलाइजेशन कि ये मेजर फोकस जो है वो इनका किस किस पे रहता है। एक है फर्स्ट है education ट्रांसफॉर्म्स लाइफ्स, यानी कि education जो है उससे आपकी, तभी हम जो ह्यूमंस हैं उनको क्या बोलते हैं, social animal, because we are animals but we are social because of this education. So education जो है वो हमारी लाइफ को बिल्कुल चेंज कर देती है। तो ये इनका फोकस, इनका स्पेशलाइजेशन एरिया है, तो ये education पे काम करते हैं। फिर है protecting our heritage and fostering creativity. ये हेरिटेज प्रोटेक्शन में तभी इनकी अलग अलग जो रिपोर्ट्स निकलती हैं उनमें भी एक जो है ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स जो हैं उनको भी लिस्ट करते हैं, ताकि जब ये अलग अलग रिपोर्ट्स निकालते हैं या MAB करके भी एक रिपोर्ट निकलती है इनकी, तो इनकी जो रिपोर्ट्स हैं उनके बारे में हमें थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए, जिनमें से एक क्या होती है, हेरिटेज को लेके होती है कि आप अपनी जो धरोहर है उसको बचाए रखें।
उसके बाद है science for a sustainable future, यानी कि हमें साइंस की मदद से, साइंस जो है, साइंस हमें नहीं छोड़नी है, लेकिन उसकी हेल्प से हमें डेवलप करना है चीज़ों को, नेशन को जो है या लोगों को। तो वो जो डेवलपमेंट है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, उसका जो है एक पहलू क्या होगा, साइंस। फिर साइंस में भी ये सोशल एंड ह्यूमन साइंसेस के कोलैबोरेशन की बात करते हैं, इंक्लूजन की बात करते हैं। उसके बाद है कम्युनिकेशन एंड इंफॉर्मेशन, जिसमें ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो है वो इनका मोटो रहेगा कि आपको कम्युनिकेट करने के लिए आपके पास राइट इंफॉर्मेशन होनी चाहिए और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का आपको जो है राइट है। दो जो एक्स्ट्रा चीजें हैं जो हमें याद होनी चाहिए रिपोर्ट्स के अलावा, वो है कॉन्सेप्ट ऑफ प्रोएक्टिव यूनिवर्सिटी जो है वो UNESCO ने दिया था। प्रोएक्टिव यूनिवर्सिटी ये कई बार जो है ऑप्शनल क्वेश्चंस में जब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको एग्जाम दे रहे हैं, UNESCO अगर आप उसके अंदर मेंशन है कहीं पे, तो प्रोएक्टिव यूनिवर्सिटी का कॉन्सेप्ट जो है वो किसने दिया, UNESCO ने दिया। ये चार पिलर की बात करते हैं क्योंकि इनका पहला ये education है जो इनका मोटो है, तो उसमें ये क्या बात करते हैं, चार पिलर्स की, जिसमें लर्निंग टू नो यानी कि आप कुछ जानने के लिए पढ़ रहे हैं, लर्निंग टू डू, स्किल्स वगैरह जो है वो इसमें इंक्लूड हो जाएंगी कि आप कुछ कर, उस चीज़ का जो है यूज होगा जो आपने अभी जाना है। लर्निंग टू बी कि आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है या आपके डेली लाइफ में क्या क्या चीज़ें जो लर्निंग है वो कैसे काम आएगी उससे रिलेटेड। और लास्ट है लर्निंग टू लिव टुगेदर, तो ये विद पीस एक्चुअली, क्योंकि ये पीस जो है वही इनका जो है मेन मोटो है। तो ये चार पिलर्स और ये प्रोएक्टिव यूनिवर्सिटी का कॉन्सेप्ट, ये दो चीज़ें हमें ज़्यादा ध्यान रखनी है फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन के बाद। So this was about UNESCO कि आपको UNESCO की बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें पता होनी चाहिए, लेकिन अगर हम मेजर रूप से बात करें तो ये मिनिमम है जो हमें पता होना ही चाहिए। अगर आपको इससे एक्स्ट्रा पढ़ना है तो आप UNESCO की साइट पे जाके भी पढ़ सकते हैं। So this was all about UNESCO. अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए InculcateLearning को। Thank you so much for watching.